हाँ जी दोस्तों कैसे हैं आप सब तो ढूस्तों आज हम बात करने वाले हैं बजाज डिश कि आने वाली है उसके बारे में यूंच Box लगजात दोस्तों इस में काफी जयदा चेंज़ आये हैं और एक चेंज ऐसा है जो काफी जयदा इंटरस्टिंग है और चलिए उस चेंज के बारे में बात करेंगे लेकिन उससे पहले नमस्कार दोस्तों मेरे नामें हेमद भर्ट और आप देख रहे हैं मोटो दोस्त सब्सक्राइब कर दीजे क्योंकि सब्सक्राइब करना तो बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि ऐसी जो इंप्रोमेशन होती है वह टाइम टाइम पर आपके आज पहुंच जाती है तो दोस्तों सबसे पहले बात करें मैंने देखिए स्टाइटिंग में कहा था कि यार काफी चेंजिस आये लेकिन एक चीज ऐसा है जो काफी जादा अलग है दोस्तों मैंने आपको काफी वीडियो में ये बात कही है कि लगबग बीए सिक्स में जितनी भी बाइक है उसमें आपको एफाई मिलेगा यानि फ्यूल इंजेक्टर फ्यूल इंजेक्शन कह सकते हैं वो आपको मिलेगा ही मिलेगा लेकिन यहां बजाज वालों ने इस ची सबसे पहले तो मैं आपको फर्स चैंज यही है कि जो कई मिलेगा तो उसके बारे में ही बता देता हूं कि अपना पहले समझ लीजे कि एफाई कैसे काम करता है और काशन काम करता है क्या क्या इसमें चेंजिस हैं तो उपर आई बटन में वीडियो आ रही है जर्ली ठीस वी सोधाइ काम कैसे काम करता है मोगा मोटा समझा जेता हूा कि सइंसर लगे होते हैं में इन इन कारवड़ेटर वाली बाइक जो सेंसर लगे होंगे वह का मैसेज बेज़ एगा ECU को और ECU से मैसेज दाएगा अब इसमें ड्रॉप बैक यह है कि जो अब सेटिंग करते हैं और आप किसी मेकानिक से एक बहुत बड़ा benefit यह है कि इससे price में ज़्यादा difference नहीं आएगा basically 2-3,000 तक का ही difference आएगा bike में ज़्यादा difference नहीं आएगा और जो FI वाली bikes आरे हैं उसमें तो सब को पता ही है कि कितना कितना difference आ रहा है यारी bike जितनी भी डिलक्स होगेरा bike आती है उसी तरीके से आपको salenser में भी उबरा हुआ पार्ट नजर आएगा इसके इलावा जो salenser cover होता है वो भी थोड़ा सा change कर दिये गया पहले से ज़्यादा स्टाइलिस्ट आप इमेजिस में देख सकते हैं कि पहले से ज़्यादा स्टाइलिस्ट लग रहा है इसके इलावा बात करें कि और क्या changes तो इसमें aloys भी change हो गए है यानि पहले जहां आपको silver alloys मिलते थे वहां पे अब आपको black color के इसमें आप देखी रहे होंगे उसके इलावा जहां आपका अगर chain case की बात करें चैन केस आपका silver color का आता था तो अब आपका black color का ही chain case आपको इसमें मिलेगा और front fog की बात करें तो आपको पहले से थोड़ा बहुत न्यू ग्राफिक्स मिल रहे हैं यानि यह ग्राफिक्स इसले चेंज किये जा रहे हैं ताकि पता लगे यार एक fresh look मिले कि हां हम bs6 की bike ले रहे हैं तो दोस्तो अब बात करते हैं इंजन specification के बारे में दोस्तों इसमें आपको 102 cc का 4-stroke single cylinder air cool engine मिलेगा जो आपको 7.7 bhp की power देगा और 8 nm का आपको टॉर्क देगा इसमें आपको 4-speed gearbox gear मिलेंगे और इसके इलाबा बात करें तो यार दोस्तों इसमें आपके दो variants हैं यानि आपको इसमें 2 variants मिलेंगे एक पहला variant होगा आपका kickstart और दूसरा variant होगा sell start अब बात करें कि इसका price कितना होगा तो दोस्तों मैं पहले भी बता चुका हूँ कि 2000-3000 का difference होगा तो जिसकी starting price है वो है आपका 2500 के लगबा गया यानि साड़े बती हजार के करीब इसका starting price हो तो यानि अरौंड-रौंड आप 2-3,000 का difference ले लिजे यानि 2000-3000 से ज्यादा इसका price में फर्क नहीं मिलेगा तो बहुत अच्छी बात है कि ER Carburator से ज्यादा price का फर्क नहीं आएगा दोस्तों अब बात करें launch date की बात करना सबसे ज्यादा जरूरी है तो दोस्तों यह bike आपको March या April यानि March और April के बीच बीच में definitely guaranteed आपको मिल जाएग और personally मैं बताओं कि यह bike मैंने काफी ज्यादा चलाई है तो यार ऐसा नहीं है कि अगर यह bike सस्ती है तो यार यह इसमें quality cheap है यार यह अपनी category में सबसे best गारी है और मैं यह नहीं कहुंगा कि यार इसके लावा और गाड़ियां अच्छी नहीं वो भी अच्छी है लेकिन यह गाड़ी भी best है यानि यह bike basically यह भी best है तो इसका सिधा सिधा मुकावला होगा splendor से डिलक्स से जो भी 100cc की market में bikes आती है सबसे इसका competition रहेगा दोस्तों जाते जाते मैं आप सबको यह कहना चाहूंगा कि अगर आप एक सस्ती और अच्छी bike ढूंड रहे हैं तो हाँ य जैहिंद बंदे मात्रम